Awadhesh Mishra एक भारतीय अभिनेता हैं, जिन्हें भोजपुरी, साउथ इंडियन और बॉलीवुड फिल्मों में खलनायक के किरदार के लिए जाना जाता है। आज भोजपुरी सिनेमा के नामी विलन Awadhesh मिश्रा की बराबरी किसी हीरो से कम नहीं है। इनकी भी लोकप्रियता इंडस्ट्री में उतनी ही है जितनी किसी भोजपुरी के सुपरस्टार की है। Awadhesh Mishra ने भोजपुरी इंडस्ट्री में विलन को एक नई पहचान दिला दी है, जिसके कारण आज भी लोग Awadhesh Mishra को ही विलन के रूप में देखना चाहते हैं और इन्हें बॉलीवुड का अमरीश पुरी भी कहा जाता है। दोस्तों, इनका जन्म 5 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को बिहार के सीतामढ़ी जिले के सुतिहारा गांव में एक मध्यवर्गीय ब्राह्मण परिवार में हुआ था। यदि इनके निजी जीवन की बात करें तो इनकी शादी 90 के दशक में रागिनी मिश्रा से हुई थी, जो कि एक डांस टीचर हैं और इनके दो बच्चे हैं, जिनमें से एक बेटी है जिसका नाम साक्षी मिश्रा है और दूसरा बेटा है जिसका नाम सलोना मिश्रा है और यह अपने पूरे परिवार के साथ मुंबई में रहते हैं और इन्होंने अपनी स्कूलिंग और ग्रेजुएशन की पढ़ाई अपने ही गांव से पूरी की है। अब बात करते हैं यदि इनके करियर की, तो इन्होंने अपने करियर की शुरुआत पटना के थिएटर ग्रुप से की थी और साल उन्नीस सौ पंचानवे में अपनी पत्नी और बच्चों के साथ किस्मत आजमाने के लिए बिहार से यह मुंबई चले गए, लेकिन यहाँ भी इन्हें कोई खास कामयाबी नहीं मिल पाई। तब भी इन्होंने अपने बचपन की हुनर पेंटिंग में ही अपना मंजिल मानकर इसी फील्ड में काम करना शुरू किया और पेंटिंग का काम करने के साथ ही Awadhesh Mishra ने कार ड्राइविंग का भी काम शुरू कर दिया था। दोस्तों, काफ़ी समय पेंटिंग और ड्राइविंग में व्यतीत करने के बाद Awadhesh Mishra ने टीवी सीरियल की ओर ऑडिशन देना शुरू कर दिया, क्योंकि इनकी पत्नी एक खुद डांस टीचर थी और इनकी पत्नी ने ही यह एडवाइस किया था कि आप फिल्मों में ऑडिशन देना चालू करें और इन्होंने ऑडिशन देना चालू कर दिया और कई टीवी सीरियलों में ऑडिशन देने के बाद भी इन्हें कहीं सेलेक्ट नहीं किया गया। फिर भी यह इस फील्ड में लगातार संघर्ष करते रहे और एक समय ऐसा आ ही गया जब साल 2005 की भोजपुरी फिल्म दूल्हा ऐसन चाही में इन्हें एक खलनायक के रूप में भोजपुरी एक्टर रवि किशन के साथ काम करने का मौका मिला और इस फिल्म में खलनायक का किरदार निभाने पर इन्हें पच्चीस सौ रुपये दिए गए थे और इनके द्वारा निभाया गया खलनायक का किरदार बहुत ही शानदार था, जिसे दर्शकों ने काफ़ी पसंद किया था। इस फिल्म में काम करने के बाद इन्हें भोजपुरी के कई फिल्मों से खलनायक के किरदार के लिए ऑफर आने लगे। इसलिए दोस्तों, मैं इनके कुछ सुपरहिट फिल्मों के नाम आपको बता देता हूं। तो मेहंदी लगा के रखना, देवरा बड़ा सतावेला, डमरू, सौगंध गंगा मैया के, मैं सहरा बांध के आऊँगा, छोरा गंगा किनारे वाला, सरकाईलो खटिया जाड़ा लगे और मेरी जंग मेरा फैसला इनकी भोजपुरी की सुपरहिट फिल्में हैं। अब आपको बता दें कि इन्होंने साल 2014 में तमिल फिल्म करियर की शुरुआत की और तमिल फिल्म पुजाई में राय बहादुर का किरदार निभाया था। इसके बाद साल 2015 में बॉलीवुड फिल्म डर्टी पॉलिटिक्स में जब्बर सिंह का किरदार निभाया था। अब मैं आपको इन्हें प्राप्त कुछ पुरस्कारों के बारे में बता दूं तो साल 2018 में Awadhesh Mishra जी को भोजपुरी फिल्म मेहंदी लगा के रखना के लिए सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता के पुरस्कार से सम्मानित किया गया और साल में भी सबरंग फिल्म पुरस्कार की तरफ से भोजपुरी फिल्म संघर्ष के लिए सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता के पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो दोस्तों, ये रही भोजपुरी के सुपरहिट खलनायक Awadhesh Mishra जी के जीवन से जुड़ी कुछ जानकारियाँ। आपको यह वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा और अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिएगा, क्योंकि हमारे इस चैनल पर भोजपुरी से रिलेटेड सभी वीडियो आती रहती हैं।